अभी आपने वीडियो देखा और इस वीडियो में जो राजस्थान सरकार के मंत्री हैं वो विधानसभा में क्या भाषण दे रहे हैं। वो ये कह रहे हैं, हाँ हाँ नंबर 1 है रेप में राजस्थान, क्यों ना हो, ये मर्दों का प्रदेश है। ये राजस्थान के मर्दों को गाली देने का काम किया है। ये हमारी राजस्थान की जो सभ्यता है, संस्कृति है, गौरवशाली इतिहास को गाली देने का काम किया है। इनको कोई हक नहीं है कि सत्ता में रहेंगे। इसके बाद, ये सुनने के बाद मेरा तो खून खौल रहा है और राजस्थान की एक एक महिला का खून खौल रहा है कि ये कैसे ऐसी बात कहते हैं, ऐसी बात कहने के बाद ये सत्ता में कैसे रहते हैं। भारतीय जनता पार्टी की महिला मोर्चा द्वारा 5 जुलाई को 11 बजे महिला आक्रोश आंदोलन होगा और इस आंदोलन में हमारी पूरी प्रदेश की महिलाओं को मैं आमंत्रित करती हूँ और सभी हमारे प्रदेश के जो पुरुष हैं उनको भी कहती हूँ कि इस आंदोलन का समर्थन करें। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में हमारी बहनें इस आंदोलन में भाग लें, इसमें आएँ और जितने भी पीड़ित परिवार हैं उनको भी कहूँगी कि आप भी आएँ, क्योंकि ये आंदोलन हम आपके लिए कर रहे हैं। लगातार राजस्थान में महिलाओं पे अपराध इतना ज़्यादा बढ़ा है, चाहे जयपुर की बात करें, डूंगरपुर की बात करें, बाड़मेर की बात करें, उदयपुर की बात करें, रोज़ाना पहले तो इन्होंने, मैं तो हम लोग बार बार भारतीय जनता पार्टी की पूरी टीम आप लोगों के बीच आई है। जिस जिले में घटना हुई है वहाँ हम गए भी हैं, वहाँ हमने प्रोटेस्ट भी किया है, हमने न्याय दिलाने का पूरा प्रयास भी किया है। लेकिन इन सब चीज़ों के बावजूद जिस तरह से ये गूंगी बहरी सरकार, गहलोत सरकार आंखों पे पट्टी बांधकर, कानों में रुई डालकर बैठी है, 4.5 सालों से ये सिर्फ और सिर्फ अपनी कुर्सी बचाने का काम कर रहे हैं। इनकी बड़ी बड़ी जो बड़ी नेत्री हैं वो कहती हैं कि लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, लेकिन क्या राजस्थान की लड़की, राजस्थान की बेटी लड़की नहीं है क्या? वो लगातार लुट रही है राजस्थान में, उसको कौन बचाएगा? तो आज हम लोग सब मिलकर जो 5 तारीख को हमारा आंदोलन होगा, प्रोटेस्ट होगा, उसके लिए आप सभी लोगों के बीच आए हैं। इतनी सारी घटनाएं हो रही हैं, इतनी सारी घटनाएं हो रही हैं राजस्थान में। मेरे पास ये लंबा चौड़ा एक पूरा प्रेस नोट है, एक एक घटना का विवरण है। लेकिन जहां भी घटना होती है वहां घटना का जो FIR भी दर्ज होती है, हमारे इस राजस्थान सरकार के जो नेता हैं उनके पुत्र के अगेंस्ट भी अगर FIR दर्ज होती है, उसके बावजूद भी उसको दोषी करार नहीं दिया जाता। इस प्रदेश के मुख्यमंत्री कहते हैं कि अरे रेपिस्ट जो है, क्योंकि फांसी की सज़ा है, रेप करने के बाद फांसी की सज़ा है, और इस वजह से जो रेपिस्ट है वो अपना कांड कर देता है और उसके बाद उस विक्टिम को मार भी देता है क्योंकि फांसी की सज़ा है। तो क्या वो ये कहना चाहते हैं कि इसकी सज़ा को कम किया जाए?
क्या वो ये नहीं समझते कि बलात्कार इतना ज़्यादा घिनौना एक अपराध है जिसकी सज़ा बुरी से बुरी होनी चाहिए? मैं तो मानती हूँ कि उसको जिंदा परेशान करना चाहिए, फांसी तो बहुत दूर की बात है। तो इस प्रदेश में जो हो रहा है, महिला अत्याचार इतना ज़्यादा चरम सीमा पे बढ़ चुका है। हम सभी लोग राजस्थान की एक एक बेटी, एक एक माँ, एक एक बहन के साथ खड़े हैं और हमारे माननीय अध्यक्ष जी सीपी जोशी जी के नेतृत्व में 5 तारीख को हमारा ये आंदोलन होगा। पूरी तैयारी है और जिस तरह से लगातार ये चीज़ हो रही है, ये तो शुरुआत ही है, ये तो जयपुर से शुरुआत है। इसके बाद गांव-गांव में, ढाणी-ढाणी में, हर जिले में हम लोग आंदोलन करेंगे और जो पीड़ित परिवार है उनके साथ खड़े हुए होंगे, एक ढाल की तरह खड़े हुए होंगे। ये एक ऐसा प्रदेश है जहाँ नारी का सम्मान होता है, इतिहास गवाह है, रानी पद्मिनी का प्रदेश है ये, पन्ना धाई का प्रदेश है। हम स्त्री की पूजा करते हैं इस प्रदेश में, जगह जगह पे हमारी देवी मंदिर है यहाँ पर, लेकिन उसके बावजूद भी महिला के साथ जो हो रहा है, राजस्थान की महिला के साथ हो रहा है, बहुत ही दुखद दुखद स्थिति है राजस्थान की। बहुत ही ज़्यादा जो हालत है राजस्थान में लगातार बढ़ते जा रहे हैं ये जो महिला उत्पीड़न की घटनाएं हैं और हमारी बच्चियों के साथ जो हो रहा है। कुछ ही दिन पहले हमने यहाँ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, महीना भर भी नहीं हुआ है, जो डूंगरपुर में हमारी छात्राओं ने शिकायत की थी कि उनके साथ जो छेड़छाड़ हो रही थी गवर्नमेंट स्कूल में हो रही थी। कितनी बार हम लोग आप लोगों के बीच में आएंगे? दिन में 5-6 घटनाएं तो कम से कम पूरे राजस्थान में हो रही हैं, कम से कम रिपोर्टेड घटनाएं, अनरिपोर्टेड कितनी घटनाएं होती होंगी सोचिए जरा। ये दृश्य आपके सामने है, आप मीडिया से हैं, लेकिन माँ, बेटी, बहन हमारे सबके घर में है। क्या हमारी माएँ, बहनें, बेटियां हमारे घरों में सुरक्षित है क्या? कोई भी संस्था सुरक्षित नहीं है। हॉस्पिटल्स, एम्बुलेंस, सड़कें, कॉलेजेस, पुलिस स्टेशन तक सुरक्षित नहीं है। खुद इनके कर्मचारी, अधिकारी इस तरह के कांडों में शामिल होते हैं, उनका इन्वॉल्वमेंट होता है और कहीं ना कहीं सरकार इनको प्रोटेक्ट कर रही है, क्योंकि अगर सख्त कार्रवाई, समय पे सख्त कार्रवाई होती तो इनकी हिम्मत नहीं होती। हम सब जानते हैं जिस तरह से क्राइम बढ़ा है राजस्थान में, स्पेशली क्राइम अगेंस्ट वीमेन लगातार बढ़ रहा है और आगे भी बढ़ेगा। जब तक ये सत्ता में रहेंगे ये तो अब और ढिलाई बरतेंगे।
तो आप लोगों के बीच आज हम लोग आए हैं, ये हमारी बात रखने भी आए हैं और 5 तारीख को पूर्ण रूप से हम लोग इनको दिखाएंगे कि राजस्थान की महिला अब पूरी तरह से बहुत थक चुकी है, परेशान हो चुकी है। आपने कर दिया जो आपको करना था, जवाब तो इनको 2023 में मिल ही जाएगा इलेक्शंस के समय, लेकिन अभी से हम लोग सड़कों पे उतरेंगे और इनको मुंह तोड़ जवाब देंगे।
देश और दुनिया की हर बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें Navtej TV और पल पल के अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
क्योंकि आपकी खबरों का भरोसेमंद साथी है Navtej TV.